क्या आप भी बहुत परेशान हो dark underarms से स्लीवलेस पहनने का कॉन्फिडेंस नहीं?
हे गाइस, dark underarms बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है और इसके बारे में बात करना भी हम लोग थोड़ा शर्माते हैं, अनकंफर्टेबल हो जाते हैं। पर गाइस जब तक बात ही नहीं करेंगे तब तक पता कैसे चलेगा, सोल्यूशन कैसे मिल पाएगा। एंड आज का वीडियो है पूरा dark underarms के ही बारे में ए टू जेड आप लोगों के साथ मैं शेयर करने वाली हूँ, ताकि आप लोगों को पता चल सके कि होता क्यों है और सोल्यूशन भी मिल सके। सो गाइस, dark underarms मेरा एक टाइम पे बहुत ही ज़्यादा था एंड अभी जो भी है आप लोगों के सामने है। पर इसका जो रिजल्ट है ये ये नहीं कि मुझे सालों लग गया है, क्योंकि मैं भी बहुत ज़्यादा, आप लोगों में से बहुत सारे ऐसे होंगे कि उतना ज़्यादा केयर नहीं करते थे या फिर काम के वजह से बहुत सारे एक्सक्यूज हम लोग खुद ही दे देते हैं, जिनमें से मैं भी एक हूँ। मैं बहुत ज़्यादा बिजी हो गई थी, बहुत ज़्यादा काम में कि ये वो, फिर थोड़ा सा था कि करेंगे करेंगे ये, पर अभी मैंने ढाई से तीन महीना अपने अंडर आर्म को दिया है एंड उसका रिजल्ट काफ़ी अच्छा है और मुझे और भी थोड़ा अच्छा रिजल्ट मिल जाएगा और भी अगर मैं थ्री से सिक्स मंथ अगर केयर करूँगी। सो गाइज, आज का जो भी मैं रेमेडीज आप लोगों के साथ शेयर करूंगी अंडर आर्म के लिए है ना, जस्ट वाओ, क्योंकि इतना ज़्यादा इफेक्टिव है, बहुत ही ज़्यादा इजी है, बहुत ही बजट फ्रेंडली क्या है, कुछ खर्चा ही नहीं है, घर पे ही हर एक चीज़ आपको मिल जाएगा, आपको सिर्फ वो सारी चीज़ को फॉलो करना है। पर अंडर आर्म ब्लैक होते क्यों है? क्योंकि अंडर आर्म का जो स्किन है बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है, इसके कारण हम लोग जो टाइट क्लोथ जैसे पहनते हैं ना, तो हम लोग जैसे हाथ को इधर उधर करते हैं तो यहाँ पे घिसता है, तो इसके कारण भी डार्क अंडर आर्म होते हैं। बहुत सारा परफ्यूम होता है समर के टाइम पे, बॉडी पे छोड़ो, हम लोग अंडर आर्म पे ही ज़्यादा स्प्रे करते हैं, जिसके कारण भी dark underarms होता है। हम लोग रेजर यूज़ करते हैं, हम लोग को पता नहीं होता है टीनेज टाइम पे भी रेजर का क्या क्वालिटी क्या है। पंद्रह रुपया वाला रेजर हो गया, काम चल गया, बात खत्म। सो रेजर भी बहुत सारा अभी का रेजर जो है, जो निकला है, जो अंडर आर्म के लिए ही डिजाइन किया गया है, जिसका दाम होता है चार पाँच सौ, और हम लोग टीनेज में दस पंद्रह रुपया बीस रुपया में मिल गया तो कर लिया, जैसे मैंने भी किया है, इसलिए मैं अपना एक्सपीरियंस शेयर कर रही हूँ। सो इसकी वजह से भी अंडर आर्म ब्लैक हो जाता है। एंड waxing के लिए टीनेज टाइम पे थोड़ा सा हॉरेबल हो जाता है, क्योंकि दर्द इतना ज़्यादा होता है, अगर एक टाइम कर भी लिया दोबारा तो हम लोग जाते ही नहीं है एंड टेक केयर करते ही नहीं है कि क्या अंडर आर्म का टेक केयर करना है। पर जितना स्किन का टेक केयर ज़रूरत है, जितना इसको अटेंशन मिलता है, वैसे ही सेम इसको भी मिलना चाहिए। पर अंडर आर्म को नेग्लेक्ट करते हैं, जिसके कारण पे पूरा हम लोगों का ब्लैक हो जाता है क्योंकि पिगमेंट हो जाता है, डेड सेल रिमूव नहीं करते तो वो धीरे धीरे लेयर पड़ते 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 वो एक डार्क एंड ब्लैक पिगमेंटेड हो जाता है। अदरवाइज डार्क अंडर आर्म ऐसा कोई बीमारी नहीं है, ऐसा कुछ ये नहीं है कि एकदम परमानेंट हो जाता है। अगर टेक केयर अच्छे से करेंगे तो ये भी बहुत अच्छे से रिमूव हो जाएगा और आपका अंडर आर्म भी बहुत ज़्यादा ब्राइट लगेगा। तो चलो वीडियो में मैं आगे आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ, बताती हूँ आप लोगों को अच्छे से स्टेप बाय स्टेप कि आप लोग अंडर आर्म का कैसे टेक केयर करेंगे। तो आप लोग वो सारी चीज़ें अगर फॉलो करेंगे just two month, just two month आप लोग खुद कमेंट करके मुझे बताओगे। जस्ट टू मंथ गाइज, बहुत ही इफेक्टिव है, मेरा खुद सेल्फ टेस्टेड है। आज मैं आप लोगों के साथ ऐसा करके जो बात भी कर रही हूँ ना, जस्ट because ये सारे चीज़ मैंने फॉलो किया है इसीलिए। तो इसीलिए ये वीडियो आप लोगों के लिए है, आप लोग ट्राई कीजिए फिर मुझे बताइए। बहुत ही अच्छा इफेक्टिव रेमेडी है। तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं।
सबसे पहले आता है हेयर रिमूवर। अब waxing और रेजर दोनों जो आपको कंफर्टेबल लगे आप कर सकते हो। मैं waxing करती हूँ ताकि मेरा डेड सेल रिमूव हो जाए एंड मेरा जो पोर्स है वो अनलॉक हो जाए। अच्छा ब्रांड का रेज़र यूज़ किया करें, दस बीस रुपये का रेज़र एकदम ना यूज़ करें, अंडर आर्म ब्लैक हो जाता है। और कोशिश करें waxing ही करने का। आफ्टर waxing आप अच्छे से टिश्यू से अपने अंडर आर्म को क्लीन कर लेंगे एंड waxing करने के बाद अंडर आर्म बहुत ज़्यादा स्मूथ हो जाता है क्योंकि डेड सेल रिमूव हो जाता है और जड़ से हेयर को रिमूव भी करता है। बट मेरा अंडर आर्म में बहुत ज़्यादा तकलीफ हो जाता है आफ्टर waxing, दिखाती हूँ वो देखो, अपने हेयर को रिमूव करते करते अपनी स्किन को भी मैं उखाड़ देती हूँ गाइस, <laughs> ऐसा ही होता है। एंड उसके बाद मैं एलोवेरा जेल अपने अंडर आर्म पे अप्लाई करूँगी। एलोवेरा जेल स्किन को बहुत अच्छे से स्मूथ कर देता है, बहुत सूदिंग इफेक्ट देता है, जो इंजर कट लग जाता है उसको भी बहुत अच्छे से हील करता है। डार्क अंडर आर्म के लिए तो बहुत ही अच्छा है क्योंकि पिगमेंट को बहुत लाइट करता है, सैलिसिलिक एसिड इन रहता है तो इसलिए एक्सफोलिएटर भी है माइल्ड। दस से पंद्रह मिनट रख सकते हो, दस मिनट भी काफ़ी है। उसके बाद कोई भी गीला टॉवल से या फिर टिश्यू से आप रिमूव कर सकते हो। एलोवेरा जेल आपके जो मेलानिन जो होता है, जो प्रोड्यूस करते हैं उसको भी कंट्रोल करता है एंड एलोवेरा जेल लगाने से ओडर भी नहीं होता है। स्किन के साथ साथ आपके अंडर आर्म के लिए भी अच्छा है। नेक्स्ट स्टेप है क्लीनिंग। क्लीनिंग के लिए हम लोग यूज़ करेंगे रॉ मिल्क। आपके पास अगर रॉ मिल्क ना हो तो आप बॉइल्ड मिल्क भी यूज़ कर सकते हो, रॉ मिल्क होगा तो ज़्यादा अच्छा होगा। आप कॉटन पैड में सारे मिल्क को डाल के अच्छे से सोक कर लेंगे। इसको फ्रिज में रखने के बाद भी यूज़ कर सकते हो।
अंडर आर्म मेरा थोड़ा सा डार्क नहीं था बीच में, मेरा आसपास का एरिया भी थोड़ा डार्क था, तो मैं पूरा ही केयर जब करती तो आसपास का एरिया को भी कवर करती थी। आप आसपास का एरिया को भी आपका अगर डार्क है तो आप ऐसे ही अच्छे से मिल्क से क्लीन कर लीजिए। दोनों अंडर आर्म में अच्छे से लगा के सूखने दीजिए पाँच से दस मिनट, और रेगुलरिटी के साथ इसको मेंटेन कीजिए, बहुत अच्छे से आपको रिजल्ट मिलेगा। उसके बाद आप पाँच से दस मिनट के बाद गीला टॉवल से या फिर स्पॉन्ज से क्लीन कर लीजिए। मिल्क में बहुत सारा विटामिन्स होता है, फैटी एसिड होता है, जिसके कारण आपका जो पिगमेंटेड अंडर आर्म रहता है वो लाइट होना शुरू हो जाता है। और आप अगर इसको फॉलो करेंगे इस रेमेडी को, तो आपके जो अंडर आर्म इतना ज़्यादा स्मेल होता है वो बिल्कुल भी नहीं होगा। पीएच को अच्छे से मेंटेन रखेगा, बैलेंस करेगा। तो इसको आप ज़रूर ट्राई करें। एंड इसको अगर आप रेगुलरिटी के साथ ट्राई करेंगे या फिर हफ्ते में तीन से चार दिन भी यूज़ करेंगे तब भी चलेगा। नेक्स्ट है एक्सफोलिएटर। एक चम्मच चावल का आटा, एक चम्मच बेसन, एक चम्मच कॉफ़ी और एक टमाटर। टमाटर को ग्रेट करके उसका प्यूरी बना लेंगे और आधा रख देंगे। एक चम्मच से दो चम्मच प्यूरी यूज़ करेंगे, इसमें कोई भी पानी यूज़ नहीं होगा। आप लोग चाहे तो लेमन भी डाल सकते हैं, एक दो ड्रॉप। इसको थिक पेस्ट बनाएंगे। अब थिक पेस्ट इसलिए बनाया ताकि ये अंडरआर्म में अच्छे से स्टिक हो जाए, ज़्यादा मेसी भी ना हो और पूरा अंडरआर्म में स्टिक होके अच्छे से पूरा लगा रहे। दस मिनट अच्छे से मास्क को थोड़ा सा ड्राई होने देंगे। उसके बाद अब जो हाफ जो टमाटो को जो कट करके रखे थे, अब इसको हम लोग यूज़ करेंगे। अब अच्छे से हल्का हाथ से सर्कुलर मोशन में अंडर आर्म को अच्छे से मसाज करेंगे, टोमेटो को गोल गोल करके घुमा के, ताकि जो डेड सेल है वो रिमूव हो जाए, जो पिगमेंटेशन है वो रिमूव हो जाए। तो बहुत ही हल्का हाथ से करना है। और मैं इसलिए मुस्कुरा रही थी क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा गुदगुदी लग रही थी, इसलिए मुझे थोड़ा लगता है अंडर आर्म में इग्नोर करना। एंड क्लीन करने के बाद जस्ट आप लोग ही बता दो, मैं क्या ही बताऊँ, इतना अच्छे से ग्लो दे रहा है, इतना अच्छे से पिगमेंटेशन देखो। आप फर्स्ट वॉश में ही देखो, पहले भी आप लोगों ने देखा ना पूरा प्रोसेस करते, फर्स्ट वॉश में देखो इतना ज़्यादा क्लियर हो गया है, कितना अच्छे से पिगमेंटेशन जो भी हल्का था वो भी हट गया है। एंड मेरा अंडर आर्म पूरा चमक रहा है, क्योंकि ये जो रेमेडी है ना बहुत ही इफेक्टिव है। मैंने यूज़ किया है तभी मैं बता रही हूँ, हफ्ते में दो से तीन बार ज़रूर यूज़ करो। ज़्यादा डार्क पिगमेंटेशन है तीन से चार बार यूज़ करो, अदरवाइज़ दो बार भी करोगे तब भी चलेगा। ये बहुत ही इफेक्टिव है।
आप अपने हाथों से घर पे बनाते हो, कोई प्रिजर्वेटिव नहीं है, कोई केमिकल्स नहीं है, इसीलिए ये जो रेमेडी है इतना फास्ट वर्क करता है, इतना फास्ट रिजल्ट देता है। इसको ज़रूर ट्राई करो और मुझे कमेंट में बताओ गाइस, इसको ज़रूर ट्राई करो, हाईली रिकमेंड है। अब नेक्स्ट स्टेप है पिगमेंटेशन रिमूवर मास्क, जिसके लिए आलू, खीरा, गाजर चाहिए और कच्चा हल्दी चाहिए। सबको अच्छे से ग्रेट कर लेना है। अब इस मास्क को लगाएंगे कॉटन पैड के हेल्प से। जैसे हम लोग फेस में लगाते हैं सीट मास्क, वैसे ही हम लोग लगाएंगे अंडर आर्म मास्क। अच्छे से कॉटन पैड को डिप कर लेना है। डिप करने के बाद पूरा जब जूस सोख हो जाएगा उसके बाद इसको अंडर आर्म में हम लोग अच्छे से प्लेस करेंगे। इसको लगाना बहुत ज़्यादा इजी है, बहुत ज़्यादा आराम देता है, बहुत ज़्यादा कूलिंग देता है, आपको बहुत ज़्यादा अच्छा फील करवाता है, बहुत ज़्यादा रिलैक्स फील होता है। इसको अच्छे से मैंने प्लेस कर लिया, बहुत ही ईजी होता है, बहुत ही चिपका हुआ रहता है, कोई टेंशन नहीं है, गिर भी नहीं जाता है। एंड उसके बाद अब अपने कंफर्टेबल के हिसाब से दूसरा अंडर आर्म पे भी आप लगा लेंगे। ऐसे सर पे आप हाथ को रख सकते हो या फिर आप लेट भी सकते हो, सोफे में भी बैठ सकते हो। उसके बाद आप लोग इसको नेचुरल तरीके से इसको सोक करने देना ताकि जितने सारे जूस है ये अच्छे से सोक कर ले, उसका अपना काम करे, क्योंकि बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है। आप लोग खुद नोटिस कर सकते हो कितना ज़्यादा लाइट, कितना ज़्यादा पिगमेंटेशन फ्री, कितना ज़्यादा ग्लोइंग लग रहा है अंडर आर्म। सो इसमें जो सारे चीज़ यूज़ किया गया है पिगमेंटेशन के लिए हीरो है, किंग माना जाता है। पोटैटो, टोमेटो, जो टर्मरिक जो मैंने यूज़ किया है और इसमें जो क्यूकम्बर यूज़ किया है, ये सारे चीज़ पिगमेंटेशन को बहुत अच्छे से रिमूव करता है, आपको मेलेनिन्स को भी कम करता है, आपका डार्कनेस को भी कम करता है। और सबसे ज़्यादा अच्छा चीज़ है, आप अपने हाथों से बनाते हो, कोई केमिकल्स ही नहीं है और कितना ज़्यादा इफेक्टिव है, सामने ही रिजल्ट है, आप लोग खुद देख लो। इसको यूज़ करो और जितना भी डार्क आपका अंडर आर्म क्यों ना हो, आपको लाइट होना ही होना है। इसको आप रेगुलरिटी के साथ अच्छे से इसको मेंटेन करो। और वीडियो अगर इतना दूर तक आप लोगों ने देख ही लिया है तो थोड़ा सा मुझे भी प्यार दे दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, लाइक कर दो और वीडियो को थोड़ा SHARE भी कर दो अपने दोस्तों के साथ। एंड चलो इतना सब कुछ तो कर लिया, नेक्स्ट टिप्स क्या है देखते हैं।
Last step under arm moisturiser, उसके लिए लेंगे 1 teaspoon coconut oil, 1 teaspoon olive oil और एक विटामिन ई का कैप्सूल। इन तीनों चीज़ को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स तो हो गया है, इसको कंटेनर पे भी आप लोग स्टोर कर सकते हो। और अंडर आर्म के लिए इससे अच्छा मॉइस्चराइजर कोई हो ही नहीं सकता, क्योंकि इसमें कोकोनट ऑयल है, ऑलिव ऑयल है और विटामिन ई है। तीनों चीज़ आपको अंडर आर्म को मॉइस्चराइजर तो करता ही है, उसके साथ साथ पिगमेंटेशन को बहुत अच्छे से रिमूव करता है, क्योंकि तीनों चीज़ जो मिक्स किया है इससे आपका ड्राइनेस भी ख़त्म होगा, पिगमेंटेशन भी रिमूव होगा, आपके जो पूरा अंडर आर्म का जो एरिया है उसको बहुत अच्छे से हील भी करेगा। आफ्टर सेविंग, आफ्टर waxing जो थोड़ा इचिंग भी होता है वो भी नहीं होगा। एंड आपको अभी तो विंटर चल ही रहा है, ये कितना इफेक्टिव होगा आप लोग खुद यूज़ करोगे फिर मुझे बताओगे, क्योंकि मैं कितना बोलूँ, मुझे तो पता ही है ये कितना ज़्यादा हीरो चीज़ मैंने सारे पूरा प्रोसेस में यूज़ किया है। सो इसको यूज़ करो गाइस, उसके बाद बताओ कि आप लोगों को कैसा रिजल्ट मिला है। बहुत ही simple है, बहुत ही बजट फ्रेंडली है एंड आई होप आप लोगों को अच्छा लगा हो। और इतू ज़रा सा भी समझने में भी प्रॉब्लम अगर हुआ होगा तो कोई बात नहीं, कमेंट करके मुझे ज़रूर पूछ लेना, मैं आप लोगों को रिप्लाई कर दूंगी।
सो गाइस, वीडियो कैसा लगा ये ज़रूर कमेंट करके बताना। आई होप आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा है। And be confident, happy under arm, because love yourself first, उसके बाद बाकी का सारी चीज आता है। सो अपने आप को प्यार करो, थोड़ा बहुत अपने साथ एक्सपेरिमेंट करो एंड देखो लाइफ कितनी ज्यादा खूबसूरत होती है, जैसे कि आप खुद हो। तो चलो वीडियो को फटाफट से लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो और आपके साथ साथ आपके दोस्तों को भी हेल्प होना चाहिए तो उन लोगों के साथ भी शेयर कर दो वीडियो को। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए और अपने आप से प्यार कीजिए और खुश रहिए। बाय।